बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my YouTube channel meals with Javeria. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ Trifle की एक बहुत ही अच्छी और मज़ेदार सी रेसिपी। तो चलिए फिर चलकर देखते हैं कैसे तैयार होती है। तो फ्रेंड्स, Trifle बनाने के लिए मैंने एक पैकेट ग्रीन जेली का लिया है, एक रेड जेली का, नारियल लिया है हाफ कप, ये कसा हुआ नारियल है, ये एक कप के करीब है, कस्टर्ड पाउडर चार टेबल स्पून। तो चलिए अब नेक्स्ट तैयारी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मैंने एक बाउल ले लिया है और अब मैं इसमें तेज़ गर्म पानी ऐड कर दूंगी, दो कप के करीब। आप चाहें तो इसे चूल्हे पे भी पका सकते हैं और चाहें तो ऐसे भी तैयार कर लीजिए, कोई मसला नहीं है। अब मैं इसमें ये ग्रीन वाली जेली ऐड करूंगी और इसे उस वक्त तक हिलाऊंगी जब तक ये बिल्कुल मिक्स ना हो जाए। फिर मैं इसे थोड़ा सा ठंडा करके फ्रिज में सेट होने के लिए एक दो घंटे के लिए रख दूंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जेली मिक्स हमारा रेडी हो गया है। अब मैं इसी तरीके से रेड वाला जेली मिक्स भी तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, रेड वाली जेली भी हमारी रेडी हो गई है। अब हम दोनों को फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में मुझे चाहिए होगी छः टेबल स्पून के करीब शुगर। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसे कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। केले मैंने लिए हैं छः अदद और एक फ्रूट केक। और इसके लिए मुझे चाहिए होगा दूध। दूध मैंने लिया है दो लीटर। तो फ्रेंड्स, ये मैंने कढ़ाई ले ली है और गैस को ऑन कर दिया है। अब सबसे पहले मैं इसमें दूध ऐड कर दूंगी। ये मैंने फुल फैट मिल्क लिया है और जैसे ही दूध में हल्का सा उबाल आएगा मैं साथ ही इसमें ये चीनी ऐड कर दूंगी और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली अपडेट आप सबसे पहले देख सकें। शुक्रिया। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चीनी मिक्स हो गई है। अब इस स्टेज पर मैं ये अपना कस्टर्ड ऐड कर दूंगी। कस्टर्ड को मैंने हाफ कप दूध में मिलाकर अच्छे तरीके से घोल लिया है। याद रहे आपने इसे मुसलसल चम्मच चलाते जाना है, वरना ये नीचे लग जाएगा या इसमें लम्स बन जाएंगे और इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, आपने इसे बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। चार से पाँच मिनट में ही ये कितने अच्छे तरीके से ठीक हो गया है। अब हम इसे मज़ीद गाढ़ा नहीं करेंगे, वरना ये ठंडा होकर भी मज़ीद गाढ़ा हो जाएगा। अब हम इसे ठंडा कर लेते हैं और नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इन तमाम चीज़ों को साइड पे कर देंगे और सबसे पहले इन केलों को काट लेंगे। इन केलों को आपने ना ही बहुत ज़्यादा मोटा कट करना है और ना ही बारीक। मैं इसमें सिर्फ केले ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो जो मर्ज़ी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, केले हमारे कट गए हैं। अब मैं ये फ्रूट केक ले लूँगी और इसे भी दरमियान से कट कर लूँगी। ये देखिए, इस तरीके से मैं इसके चार पीस कर लूँगी। आप चाहें तो इसे ऐसे भी डाल सकते हैं, मगर काटने से इसकी मिक्सिंग में आसानी हो जाती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जेली भी अब ठंडी हो गई है। अब मैं जेली को भी इस तरीके से छुरी की मदद से काट लूँगी। हमने इसे बेसिकली क्यूब्स में कट करना है। आपको जैसे आसानी हो इसकी कटिंग कर लीजिए। फिलहाल मैंने बाज़ार का जेली मिक्स यूज़ किया है। मैं बहुत जल्द आपको होममेड जेली मिक्स बनाना भी सिखा दूंगी, इससे आपको बहुत आसानी हो जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ग्रीन जेली तैयार हो गई है। अब इसी तरीके से मैं रेड जेली को भी काट लूँगी और इसे साइड पर रख दूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कस्टर्ड ठंडा हो गया है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, ना ही बहुत गाढ़ा है और ना ही बहुत पतला, बिल्कुल परफेक्ट है। चलिए अब हम इसकी मिक्सिंग कर लेते हैं। मिक्सिंग करने के लिए मैंने एक बड़ा सा बाउल ले लिया है। अब मैं इसमें ये तमाम कटे हुए केले ऐड कर दूंगी। जैसे मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, आप इसमें और भी फ्रूट्स चाहें तो ऐड कर सकते हैं।
अब मैं इसमें केक भी ऐड कर दूँगी और साथ ही अब मैं इसमें ऐड करूँगी ये कस्टर्ड।
आप चाहें तो इन तमाम चीज़ों को सर्विंग के टाइम अलहदा अलहदा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे मेरे मेथड से बनाएंगे तो आपको बनाने में ज़्यादा आसानी होगी।
तमाम कस्टर्ड इसमें ऐड करने के बाद अब हम इसकी अच्छे तरीके से मिक्सिंग कर लेंगे और जैसे ही थोड़ा सा मिक्स हो जाएगा हम साथ ही इसमें ये कटा हुआ नारियल और साथ ही कसा हुआ नारियल भी ऐड कर देंगे। अगेन मैं आपको बताती चलूँ कि आप ये तमाम चीज़ें अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप इसमें अशरफियाँ भी ऐड करना चाहें तो वो भी इसमें बहुत मज़ेदार लगती हैं। अब इसकी मिक्सिंग कंप्लीट हो गई है। अब हम इसकी सर्विंग की तैयारी कर लेते हैं। तो सर्विंग करने के लिए फ्रेंड्स ये मैंने गिलास लिए हैं। आप चाहें तो इसे बाउल में भी सर्व कर सकते हैं।
गिलास में सर्व करने से ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। मैं इसमें अब सबसे पहले रेड जेली ऐड कर रही हूँ। आप जो चाहें इसमें सबसे पहले ऐड कर सकते हैं, ये आपकी अपनी इनोवेशन है।
मैंने इसमें सबसे पहले वन थर्ड के करीब जेली ऐड की है। अब मैं इसमें ये तैयार किया हुआ कस्टर्ड का मिक्सचर ऐड कर रही हूँ।
आपने गिलास को कस्टर्ड से पूरा फिल नहीं करना, थोड़ी सी जगह छोड़ देनी है, क्योंकि अभी हमने इसमें ग्रीन जेली भी ऐड करनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, कस्टर्ड हमारा डल गया है। अब हम इसमें ये ग्रीन जेली ऐड कर देंगे। आपको जिस फ्लेवर की जेली और जिस फ्लेवर का कस्टर्ड पसंद हो आप वो यूज़ कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जेली डालने के बाद अब मैं इसकी व्हिपिंग क्रीम से थोड़ी सी डेकोरेशन कर रही हूँ। आप चाहें तो चॉकलेट सिरप से भी इसकी डेकोरेशन कर सकते हैं या चाहें तो ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
ये सादा भी बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे पास चेरी मौजूद थी, मैं इस तरीके से इस पर ये चेरी लगा रही हूँ।
अगर आपके पास चेरी मौजूद ना हो तो आप बनाना के स्लाइस से भी इसकी टॉपिंग कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे पास ये कुछ स्प्रिंकल्स मौजूद थे, तो इसलिए मैं इसकी थोड़ी सी मज़ीद डेकोरेशन कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा मज़ेदार सा Trifle बनकर अब तैयार है और आप माशाल्लाह से इसकी लुक देखिए किस कदर खूबसूरत है। आपके घर अगर स्पेशल गेस्ट आ रहे हों तो आप उनके लिए बनाइए या फिर आप ईद पर भी इसे बना सकते हैं या दावतों वगैरह में। ये सभी जगह बहुत ही मज़ेदार लगेगा और सब लोग इसे बहुत पसंद करेंगे।
आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगी आपसे ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।